ब्रेक के बावर का सागत है 29 सितंबर से शुरू होने बाले आश्विन नबरात्रों को लेकर जहाँ परदेश के शक्ति पीठों और मंद्रों में आस्ता का चलाब देखने को मिलेगा तो बही चारों और मां के भजनों से महौल भ्रक्ति में बन जाएगा इसे के चलते बिलासपुर के होनहार कलाकार अभिशेक सोनी और उसकी टीम ने मां के चर्णों में स्मर्पित दो भजन काये हैं जिसमें से एक भजन उठदिया पंचिया अब जल्द ही आपको सुनने को मिलेगा 29 स्तंबर को शुरू होने बाले अश्विन नबरात्रों को लेकर जहां परदेश के शक्ति पीठों और मंद्रों में आस्ता का शलाब देखने को मिलेगा तो बही चारों और मां के भजनों से माहौल भक्ति में बन जाएगा इसे के चलते बिलासपूर के होनहार कलककार अविशेक सोनी और उनकी टीम दरा मां के चर्णों में समर्पित दो भजन काये गए हैं जिसमें से एक भजन उड़द्या पंचिया अब जल्द ही आपको सुनने को मिलेगा उड़द्या पंचिया भवन को सुर्व अविशेक सोनी ने दिया तो भजन को बिलासपूर के ही पंडित परमानन शर्मा ने लिखा है वहीं भजन के लॉंचिंग से पूर बिलासपुर के A.D.M. बिने धिमान ने इसका पोस्टर लॉंच किया और भजन से संबन्दित सभी कलाकारों को अपनी शुब कामनाई दी हैं वहीं भजन के गीतकार अभिशेक सोनी ने बताया कि भजन के बोल भले ही पंजाबी है मगर शूटिंग बिलासपुर जिला के विवेन लोकेशन पर की गई है जो कि परेटन की दृष्टी से महतपुन है और उन्हें पूरी उमीद है कि भजन को देखने के बाद बिलासपुर में परेटन की आपार संभाब नाए बढ़ेंगी कोरतलब है कि इससे पहले भी अभिशेक सोनी की टीम दोरा सांबरा भजन प्रसुत किया जा चुका है जिसे लोगों ने काफी पसंद किया था पूरी टीम विलासपुर के थी और इस भजन के माध्यम से एक पंची है जिसको कहा जा रहा है कि आप मातरानी के पाशित जाकर बताना कि हमारे हाल कैसे हैं और थोड़ा सा मेरा जीवन है मेरी जीवन की थोड़ी सी कहानी उस भजन में दिखाई गई है और उसके साथ-साथ बिलासपुर की ऐसी लोकेशन हमने इस बार अपने भजन में ली है पिछली बार हमने भजन निकाला था सावरा उसमें भी बिलासपुर के लोकेशन ले थी जो लोगों ने बड़ी पसंद किये उसके बाद कई भजनों की शूटिंग यहाँ पे हुई अब हमने फिर से शूट करने के लिए आएंगे।